दोस्तों कभी सुना है कि अगर आपको है कोई भी बीपी की समस्या, हर्ट की कोई प्राब्लम है, कलिस्ट्रोल से आप परिशान है, लिवर फैटी है, आपको डैजेशन में तकलीफ होती है, तो मेरी दादीमा ने बताया था ये बहुत ही जबरदस्त रामबान नुस्का, जि अगर आपको ये असर करती है, तो आप इसका सेवन कर सकती है, और कैसे लेना इसको बता दूँ, ऐसे कोई एक कच्ची आप लोकी ले ले मार्केट में से, जो थोड़ी हरी हो, उसके दोनों एंड्स को काट ले और उसको छील ले, अब कैसे तयार करना है, और क्या-क्या इस वीडियो में बता देता हूं, तो दोस्तों हमने लोकी को छील लिया है, और अच्छे से छील किये, इसके बाद हमें इसे कद्दुकश करना है, दोस्तों मैं आपको बता दूँ, मान लीजे, आप बीपी के मरीज है, आपको बीपी की कोई प्रॉब्लम है, आपको मालू अच्छे से अच्छे से लिया है, आपको बात करूँ, तो आपके कॉलिस्ट्रोल लेवल को कम करती है, आपके हर्ट की कोई ब्लॉकेज है, उसको अगर कंट्रोलेबल कंडीशन में है, तो मदद करती है, ब्लॉकेज थोड़ी कम हो, तो लॉकी के जूस के जितने फायदे ब इतनी क्वांटिटी में जूस निकालना चाहए इसमें धूटा सा काला नंग Allah लेकिन अगर आप को विपी समMAN से हैं तो चलिए तो अच्हे से क्वाइव घ्रक cap ज़ाधा रस निकले तो चलिए अब हमने इसको अच्테 से निचोड़ लेना है हेंड प्रेस कर लेना है तो हमने हेंड प्रेस करके कितना सारा जूस निकाल लिया है अच्छे से निकाल लेथे जब तक ये जूस निकलता है आपको बदा दूं दोस्तों ऐसी धेर सारे टिप्स हमने हमारे यूट्यूब चैनल पर भी डाली हैं अगर आप इस वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो इसी के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जो आपको हमारे यूट्यूब चैनल तक ले जाएगा और आपको बहुत ट्रिक्स आपको तो चलिए जूस अच्छे से निकल के तयार हो गया है अब मैं इस जूस को चानूंगा लेकिन चानने से पहले मैं इसमें एक और सीक्रेट चीज डालने वाला हूं वह है नीबू नीबू दोस्तों इसका स्वाध चारगुना करें